नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपके पास oneplus nord 2t है या वन प्लस है, आपके पास कोई सा भी फ़ोन है, किस तरह से आप slow motion video shoot कर सकते हो और slow motion कौन सी कंडीशन में किस तरह से शूट करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लोग slow motion शूट करते हैं जो कि गलत तरीके से शूट कर लेते हैं, जैसे कि एफ पी एस सही नहीं होता है उनका या फिर रिजोल्यूशन, बहुत सारे लोग कन्फ्यूज रहते हैं। तो देखो एक चीज़ यहाँ पर सबसे पहले समझो कि ये जो मोबाइल है इसमें वन एट्टी पी आपको सही रहेगा शूट करना या फिर सेवन ट्वेंटी, तो वो आपके लाइट के कंडीशन पे डिपेंड करता है। सबसे पहले तो ये जो फ्लिकरिंग है ना, फ्लिकरिंग होता है लाइट कंडीशनिंग की वजह से। देखो तीन, अब slow motion की बात आ रखी है तो यहाँ पे तीन कंडीशन हो जाते हैं। पहला तो आपके कैमरे पे डायरेक्ट लाइट पड़ रहा है तो उसकी वजह से होता है। सेकंड, अगर लाइट आपकी, अ, यहाँ पे कम है तो उसकी वजह से होता है। और थर्ड, जब आप कोई वीडियो शूट कर रहे हो तो जैसे कि मैं सेवन ट्वेंटी कर लेता हूँ और सेवन ट्वेंटी के साथ अगर मैंने एफ पी एस को इंक्रीज कर दिया, मतलब फ्रेम रेट, तो फ्रेम रेट इंक्रीज करने के साथ देख सकते हो कि फ्लिकरिंग मेरा इंक्रीज हो गया है। अब ये इस वजह से होता है क्योंकि जितना ज़्यादा फ्रेम शूट करना होता है उतनी अच्छी लाइट की कंडीशन चाहिए होती है कैमरा को। अब यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको ना सेवन ट्वेंटी पे है तो यहाँ पे फ्रेम रेट का चक्कर समझाता हूँ। वन ट्वेंटी एफ पी एस पे अगर आपका ये है तो यानी कि आपका जो, अ, कैमरा शूट करेगा one twenty frame पर सेकेंड शूट करेगा। अगर दो सौ चालीस कर देते हो तो दो सौ चालीस फ्रेम रेट शूट करेगा और चार सौ अस्सी करते हो या फिर नौ सौ साठ करते हो। बात को समझो, अगर आपने वन ट्वेंटी किया है तो आपने अगर एक वीडियो बनाया है जो कि है, अ, टेन सेकेंड का या सेवन सेकेंड का, तो सेवन सेकेंड में, सेवन सेकेंड में उसने, या फिर फाइव सेकेंड कर लेता हूँ क्योंकि, अ, मल्टीप्लाई करने में टेन सेकेंड कर लेता हूँ क्योंकि मल्टीप्लाई करने में आसानी रहेगी। तो टेन सेकेंड में, तो एक सेकेंड में एक सौ बीस फ्रेम है तो टेन सेकेंड में कितने फ्रेम होंगे, बारह सौ फ्रेम होंगे, है ना। अब बारह सौ फ्रेम को चलाना है पूरे के पूरे दस सेकेंड, यहाँ पे दो सौ चालीस फ्रेम को चलाना है दस सेकेंड, यहाँ पे चलाना है अड़तालीस सौ फ्रेम को चलाना है दस सेकेंड और यहाँ पे छियानवे सौ फ्रेम। तो आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे जितना ज़्यादा फ्रेम होगा वीडियो आपकी उतनी ज़्यादा स्मूथ होगी। फ्रेम रेट से वीडियो की स्मूथनेस आपकी बढ़ जाती है। तो यहाँ पे फ्रेम रेट का मतलब आपको समझ में आ चुका होगा। अब रहा रिजोल्यूशन क्या रखना है, है ना। तो देखो रिजोल्यूशन अगर आप यहाँ पे वन एट्टी करते हो और वन एट्टी के साथ नाइन सिक्सटी ऐसे शूट करते हो तो स्पेस आपका ज़्यादा लगेगा, है ना। रिजोल्यूशन अब आप पे डिपेंड करता है कि आप कितने रिजोल्यूशन पे शूट करना चाहते हो। लेकिन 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 एक चीज़ समझो, अगर आप वन एट्टी पे वीडियो शूट कर रहे हो तो मैक्सिमम four eighty frame rate दे सकते हो। अगर वीडियो, जबकि फोर, फोर एट्टी फ्रेम रेट बहुत ज़्यादा होता है, डे लाइट में वीडियो शूट करो वन एट्टी पे फोर एट्टी एफ पी एस के साथ, और इसमें आपको ये जो मोशन डिटेक्शन है इसको आपको ऑन करके रखना है। मोशन डिटेक्शन इस वजह से होता है कि बहुत सारे लोग चल के ऐसे ऐसे वीडियो बनाते हैं, जैसे ही चल के बनाओगे ना तो मोशन डिटेक्शन आपको फोकस करेगा ऑब्जेक्ट को, और एक बार उसने अगर फोकस कर लिया ना तो फिर वो उस ऑब्जेक्ट को बिल्कुल फोकस करके रखेगा और बाकी सब, सब चीज़ को इग्नोर करेगा। और अगर आप यहाँ पे सेवन ट्वेंटी पे करते हो तो डे लाइट की कंडीशनिंग है, बहुत अच्छी लाइट है और आपको सुपर स्मूथ वीडियो चाहिए तो 960 पे। अगर पर्सनली मुझसे पूछोगे तो अगर मेरे कैमरे का लेंसेज बेटर हैं, यानी कि अच्छी क्वालिटी के लेंसेज हैं, तो मैं 720 के लिए जाऊंगा, ओके, और 720 में 960 एफ पी एस शूट करूँगा। और अगर इस मोबाइल से शूट करना हुआ, कंडीशनिंग लाइट की है, तो मैं 180 के लिए जाऊंगा, स्टोरेज की अगर दिक्कत नहीं है तो, है ना। तो अब आप पे डिपेंड करता है। रही बात कि अब देखो ये तो ठीक है, लेकिन ये जो फ्लिकरिंग होती है अगर लो लाइट में ही शूट करना है तो थोड़ा सा तो इसको कुछ ऐसा आइडिया बता दो जिससे ये ठीक हो जाए। तो देखो भाई यहाँ पे ना एक ही चीज़ होता है, या तो कैमरे के फ्रेम को चेंज करो या फिर आपको इंडोर में वीडियो शूट करना है तो हमेशा फ्रेम रेट को लो करो, यानी कि 120 करो। रिजोल्यूशन से फ़र्क नहीं पड़ता, रिजोल्यूशन आप 720 रखो, आप 180 रखो। आपको हमेशा याद रखना है फ्रेम रेट को कम करना है, और फ्रेम रेट को कम करने के बाद आप इसके आईएसओ को इंक्रीज कर सकते हो, लेकिन आईएसओ का इंक्रीज भी slow motion में ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होता है, हालांकि आपका काम बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप सेटिंग कर सकते हो slow motion की, और वीडियो को रिवाइंड करके आप देख लेना। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।